मेरा नाम प्रित्ति वारी और आज मैं आप लोग सब सेर करने वाली ब्राइडल बन हैरस्टाइल तो आप इस ब्राइडल पर भी बना सकते हो एंड गाउन ड्रेस लेंगा आप अगर ऐसे वैडिंग पार्टी में जा रहे हो तो आप ये ड्रेस्ट बना सकते हो बहुत इजी और वीडियो आपको मिल जाएंगी तो सिलाई को से रिलेटेड और पूरी बारीकियों के साथ तो प्लीज उस चैनल पर जाएएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा इंस्टाइडी प्रित्तिवाई 24 मेरी वीडियो आपको देखने को मिलेगी और ये हैरस्टाइल ये वाला भी प्लूट किया तो आप जाके चेक आउट जुरूर कर लिजेगा ये बाला भी हैरस्टाइल बहुत अच्या लगिए सिल्क लूक के साथ साथ बहुत प्यारा लगेगा तो आज मैं डमी पे आपको हैरस्टाइल दिखा रही हूँ अगर आपको और बहुत scy料 है एक सबसे पहले आपको इस तरह के से तरह करके सेट कर देह। बहुत की से पोनी बनाने है एक आपको पुनी बनाना लेना है ध। यूपिन Er Do работу के जस्ट उपर पोनी का half hair लेना है एंड डोनेट को अच्छे से cover करते हुए इस तरीके से डोनेट को छिपाते हुए यहाँ पर एक rubber band लगाएंगे ओके थोड़ा सा डोनेट से उपर rubber band लगाके extra hair को उसके अंदर ही cover कर देंगे जिससे कि कहीं से अगर हमारा hair बहुत कम है तो वो hide हो जाए अच्छे से और उपर से u-pin से इसको set कर लेंगे बहुत ही प्यारा hair style बनने वाला है वीडियो को मत कीजेगा बिल्कुल भी तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने u-pin से इसको set कर दिया है अभी हम लोग क्या करेंगे जो नीचे के hair है इनको अच्छे से कॉम करेंगे और टू पार्ट्स में divide करके cross करते वे उपर से लपेटते वे बन के u-pin से इसको secure करेंगे फिर दूसरी साइड से लेके जाएंगे और इस तरीके से लपेटते वे अच्छे से डोनेट बन को hide करते हुए अगर कहीं से दिख रहा है तो यू-pin से इसको set कर देंगे अब काम करते हैं उपर वाले hairs पे तो इनको इस तरीके से open करेंगे एंड फ्रेंट साइड से जो सडी थोड़ा सा लूज हो जारा है जिसके वाजे से डमी गिरने की चैस थी इसलिए धर ने इसको कस लिया अब यहां से आपको थोड़ा सा ए लेने है अपना आइभियो का जो आर्च होता है वहां से हेर को ले लेना है इस तरीके से आई होपके आपको क्लियर दिख रहा हो गाइज उसके बाद आपको इसके अच्छे से कॉम करना है कॉम करके हलका सा ट्विश्ट करके पफ का लूग देना है आप तो इस तरीके से पफ का प्रफूल करते वे और यहां पे हल्की हल्की सी लाइनिंग बनाएंगे थोड़ थोड़ खीचेंगे जिससे की बालों में फ्रेश लुक आता है एंड जो लुक है वह है वह स्टाइलिस दिखते हैं तो इस तरीके से खीच के सेटिंग स्प्रे से इसको अच्छे से से एक कर ल लगा के इस पर सेटिंग स्प्रे लगा देना है जिसे कि आपकी लाइनिंग जो है वह प्रपर बन जाएगी बाद में आप इसको रिमूव कर लीजेगा साइड के इस तरीके से लेना है हलका हलका ट्विस्ट करना है और थोड़े थोड़े से बाल पकड़के से खीचने है जिसे कि आपका जो ट्विस्टिंग है उसमें थोड़ा सा स्टाइलिस लुक आ जाएगा देन इसको अच्छे से यूपिन से से चैट कर देना है यहां पर देखें कितना प्यारा लग रहा है बहुत आसा कोई प्रोफेशनल होने की जरते हाराम से आप बना लोगे प्रोफे प्रेक्टिस की जरत होती है तो इस तरीके से पूरा इधर का बना लिया है मैंने और यूपिन्स को रिमूव कर देंगे और फाइनल लुक क्या आता है वो मैं वीडियो के एंड में दिखाऊंगे तो वीडियो एंड तक देखते दिएगा अब इस साइड के भी हेर को इसी से खीचेंगे ओके जिसे की प्रोपर लाइनिंग हमारे बाल में देखी ना प्यारा था यहां पर लूक हमारा बनके रेडी हो गया अब दुलन पर भी बना सकते हो एंड ऐसे सिंपली कोई पार्टी में वेडिंग पार्टी में है स्वारी कॉल आ गया था इस तरीके से बना का दि अब जो है अठ्की जो हमार्य देख रहे हैं इनको कैसे करना यह स Nee कर मिव को एक इस तरीक से सारे है को लेंगे हैं इस और अच्छे से कौ म कर लेंगे सेटिंग प्रे के डालेंगे और ऐसके उपर एक प्रपर लाइणिंग इस तरीके से बनाएंगे बन पर जूड़े पर सेटिंग स्प्रे लगा के आप इस तरीके से करोगे तो एजली बन जाएगा अब यह पूरी लाइनिंग बनाने के बाद से नीचे से आपको कर दिया है और यह पीन से को सेट कर देंगे सेट करने वाद से एक बार लाइनिंग अपनी फिनिशिंग करेंगे तो यह त्विस्ट करके हो नहीं रहाता तो मैंने यहां पर लगा के फिर अंदर की तरफ इसको फोल्ड कर दिया है थोड़ा सा टाइम लगेगा आप वस्ट बा कि पूरा फाइनल लुक कैसे आता है वो दिखाती हूं अभी कि तो यहां पर लाइनिंग बन रहा है बन के ऊपर और काफी अच्छा सा यूनिक सा ब्राइडल बन मैंने आपको यहां पर बना के दे दिया है जो कि काफी इजी है और काफी आसानी से बना लोगे और यूपिन से मैं चक्छे से सारे को सेट कर ले हूं ताकि हमारा इस्टाइल बीच में खूल ना जाया कहीं भी पूरी पार्टी एंटी आप प्रे दिदीन इसको होल्ड कर सकते हो मतलब पूरे दिन बनाकर रख सकते हो यहां पर यूपिन लगाूंग हो जो जो लाइनिंग बनायी थी मै काफी गजरा भी एड़ कर सकते हैं नीचे की तरफ से और उपर में आप कोई बड़ा वाला रोज है जुड़ा पीन तो आप एड़ कर दीजेगा जिसे की जो आपका हेयर स्टाइल है वो काफी अच्छा दिखेगा तो इस तरीके से यहां पे मैं जुड़ा पीन एड़ कर रही हूं अगर एक बड़ा वाला जुड़ा पीन मिल जाए तो एक ही लगाएगा जिसे की काफी अच्छा स्टाइलिस सा लुक आ जाएगा जुड़े का जो फाइनल लुक था वो मैं भी दिखा देती हूं आपको सजाया है उपर में जैसे पहले बताया वैसे भी लगा सकते हो और इस तरीके से भी इसको सजा सकते हो अपने बंद को आई हूप की वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मुझे ऐसी सपोर्ट करें ताकि और भी अच सब्सक्राइब कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रू बताएगा तो थैंक्स फॉर वाचिंग लव यू और टेक क्यार बाई-बाई मिलते हैं नेक्ट वीडियो के साथ अतना ख्याद रकिया प्लीज सपोर्ट किजे गाईस